Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, आज इस वीडियो में हम लोग बिहार दरोगा का जो पीटी एग्जाम 22 दिसंबर 2021 को लिया जाएगा, फ्रेंड्स उसके लिए जो महेश कुमार वर्णवाल का बिहार दरोगा का प्रैक्टिस सेट आया हुआ उसको हम कवर करेंगे। देखिए समय बहुत ही कम बचा हुआ है, फटाफट आप लोग रिवीजन करते चलिएगा। इस वीडियो में हम लोग सेट नंबर वन को डिस्कस करेंगे, महेश कुमार वर्णवाल का जो प्रैक्टिस सेट आया हुआ है बिहार दरोगा का उसका। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, बिहार दरोगा के लिए महेश बर्नवाल का जो प्रैक्टिस बुक आया हुआ है उसका आज हम लोग सेट नंबर वन अभ्यास प्रश्न पत्र वन को कवर कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखिएगा कि जैन धर्म के पांचवें व्रत ब्रह्मचर्य को किसके द्वारा जोड़ा गया था। ध्यान से सुनिएगा, जैन धर्म के त्रिरत्न है सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। इन त्रिरत्नों के अनुशीलन में पांच महाव्रतों का पालन अनिवार्य है। ये पांच महाव्रत कौन कौन से हैं? तो अहिंसा है, सत्य वचन है, अस्तेय है। देखिए जो डिफिकल्ट वर्ड है मैं उसको लिख दे रहा हूँ, अस्तेय। उसके बाद चौथा जो है ये अपरिग्रह है, ठीक है, अपरिग्रह है। और पांचवा जो है ये ब्रह्मचर्य है। तो वहीं पूछा गया है कि जैन धर्म के पांचवें व्रत ब्रह्मचर्य को किसके द्वारा जोड़ा गया था? तो ये जोड़ा गया था महावीर स्वामी के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखिए बहुत ही कम समय अब आपके एग्जाम में बचा हुआ है, आप फटाफट रिवीजन करना, आपको कुछ भी नया नहीं पढ़ना है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा कि फलों को संरक्षित रखने हेतु निम्न में से किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है। देखिए वैसे तो फलों के रसों को संरक्षित रखने के लिए बेंजोइक अम्ल या सोडियम बेंजोएट का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन देखिए जीवाणुनाशक के रूप में फलों को संरक्षित करने के लिए फॉर्मिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है। तो ऑप्शन में देखिए फॉर्मिक एसिड दिया गया है, सोडियम बेंजोएट या फिर बेंजोइक अम्ल नहीं दिया गया है, ठीक है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्राथमिक चट्टानें कहलाती हैं। फ्रेंड्स बिहार दरोगा में जितने भी प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उनको मैंने आपको कवर करवा दिया है। साथ ही साथ हमने एडुटेरिया का वॉल्यूम जो थ्री आया हुआ है उसको कवर किया हुआ है, प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम फोर भी कवर किया हुआ है। उसके बाद 2008 से लेकर के अब तक जितने भी बिहार दरोगा में प्रश्न पूछे गए हैं, जो घटना चक्र है बिहार दरोगा का, उनको हमने सब्जेक्ट वाइज कवर कराया है आपको। हिस्ट्री को अलग वीडियो में, पॉलिटी को अलग, ज्योग्राफी को अलग, साइंस को अलग, मिसलेनियस को अलग, सबको अलग अलग वीडियो में मैंने कवर कराया हुआ है। आप लोग फटाफट वीडियो को देख लीजिएगा, जल्दी में आपका रिविजन भी हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से इसमें से पूछा गया है जो चट्टानें प्राथमिक चट्टानें कहलाती हैं वो कौन सी चट्टान है। तो फ्रेंड्स देखिए चट्टान तीन है, आग्नेय, अवसादी और कायांतरित। तो देखिए आग्नेय जो है यह होता है प्राथमिक चट्टान, तो ये आग्नेय हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और देखिए यह मैग्मा या लावा के जमने से बनती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। जैसे कि ग्रेनाइट, बेसाल्ट, ये सभी जो है आग्नेय चट्टान है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता में जूते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो फ्रेंड्स जूते हुए खेत के जो साक्ष्य हैं और नक्काशीदार ईंट और नक्काशीदार ईंट, इनका जो साक्ष्य मिला है ये कहाँ से मिला है? तो कालीबंगन से मिला है, ठीक है। जूते हुए खेत और नक्काशीदार ईंट कालीबंगन से, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अच्छा ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, ये कालीबंगा है कहाँ पर? तो राजस्थान में है और घग्गर नदी के तट पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि लेबनान की राजधानी कहाँ है? लेबनान की राजधानी बेरूत है, ठीक है। सीरिया की राजधानी दमिश्क है, सीरिया की राजधानी दमिश्क है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? देखिए राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन जो है उन्नीस सौ बावन में किया गया था, ठीक है फ्रेंड्स। और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं? तो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। तो right answer option number C हो जाएगा, प्रधानमंत्री। सभी लोग अपना अपना स्कोर बताइएगा। देखिए संविधान सभा की प्रांतीय समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रांतीय समिति के अध्यक्ष जो थे ये सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा कि विश्व शरणार्थी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व शरणार्थी दिवस जो है ये प्रत्येक वर्ष जो है यह 20 जून के दिन मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि मुद्रा के अवमूल्यन का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो इसका प्रमुख उद्देश्य जो है निर्यात को प्रोत्साहित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो मद्रास में किया गया था चिदम्बरम पिल्लई के द्वारा। Right answer option number B हो जाएगा। वहीं अगर महाराष्ट्र पूछेगा तो ये किसके द्वारा किया गया था? बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि सिजदा एवं पैबोस प्रथा, सिजदा एवं पैबोस प्रथा की शुरुआत किसने की थी? तो देखिए इसको शुरू किया था किसने? बलबन ने। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बलबन ने फारसी रीति रिवाज पर आधारित नवरोज उत्सव को प्रारंभ करवाया था। अपने विरोधियों के प्रति इसने लौह एवं रक्त की नीति अपनाई थी, ये भी ध्यान रखेंगे। पूछा जाता है कि लौह एवं रक्त की नीति किसने अपनाई थी? तो बलबन ने। उसके बाद देखिए यहाँ एक तरफ रोग है और दूसरी तरफ उनके कारक हैं। तपेदिक जो होता है ये जीवाणु से होता है, इन्फ्लुएंजा जो होता है ये वायरस से होता है, मलेरिया प्रोटोजोआ से होता है और एथलीट फुट, एथलीट फुट जो है ये कवक से, फफूंद से होता है। तो इसको अब आप लोग मिला लीजिएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि किस रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होता है। सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य जो होता है ये लाल रंग के प्रकाश का होता है। सबसे कम जो होता है ये बैगनी का होता है। उसके बाद देखिएगा कि कोटोपैक्सी ज्वालामुखी किस देश में अवस्थित है। कोटोपैक्सी ज्वालामुखी जो है ध्यान देंगे यह जो है विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है और यह इक्वाडोर में है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स एडुटेरिया का जो वॉल्यूम थ्री है उसके सभी साइंस को क्वेश्चन को एक जगह मैंने कवर कराया हुआ है और Current Affairs को मैंने एक ही वीडियो में कवर कराया हुआ है। साथ ही साथ जो वॉल्यूम वन है एडुटेरिया का उसका साइंस का जो कंप्लीट जितने भी क्वेश्चन है उस सेट में उनको मैंने एक ही जगह कवर करा दिया है, तो देख लीजिएगा जल्दी में आपका रिवीजन हो जाएगा। देखिए लॉकडाउन के समय किस राज्य ने रीस्टार्ट पैकेज की घोषणा की? तो रीस्टार्ट पैकेज की घोषणा जो है ये आंध्र प्रदेश की सरकार के द्वारा किया गया था।
चांगला दर्रा किस राज्य में स्थित है? बिल्कुल बिहार दरोगा के पैटर्न पर जो प्रश्न पूछे जाते हैं वही दिया गया। महेश बर्नवाल का नाम किसी परिचय का मोहताज नहीं है, आपको पता है। तो देखिए ये चांगला दर्रा जो है ये लद्दाख में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में फिनिक्स आश्रम की स्थापना किस वर्ष की थी? अब देखिए याद रखना है, फिनिक्स आश्रम की स्थापना किसने किया था? गांधी जी ने किया था। कहाँ पर किया था? तो दक्षिण अफ्रीका में किया था। कब किया था? तो 1904 में किया था। और ये भारत वापस कब आए थे? तो 1915 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि जर्मन सिल्वर में किन धातुओं की मिश्र धातु है? जर्मन सिल्वर पूछा गया है, तो जर्मन सिल्वर जो होता है ये कॉपर, जिंक और निकिल का, कॉपर, जिंक और निकिल का होता है। तो 1, 2 और 3 इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अच्छा, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो 7 अप्रैल उन्नीस सौ कब हुई थी? 48 में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, 7 अप्रैल को जो है स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है उस दिन। ठीक है फ्रेंड्स, और इसका हेडक्वार्टर जो है जेनेवा में है। और ध्यान दीजिएगा जो टेड्रोस अधनोम है, टेड्रोस अधनोम, ठीक है, ये जो है अभी डब्ल्यू एच ओ के हेड है, तो ये पूछा जा सकता है, अभी इनका नाम ध्यान रखना आपका। उसका बाद देखिएगा कि खजुराहो का मंदिर परिसर किस राज्य में स्थित है? देखिए खजुराहो का जो मंदिर है इसको यूनेस्को की सूची में विश्व विरासत स्थल के रूप में कब शामिल किया गया था? तो 1986 में किया गया था। ये ध्यान रखिएगा, ये मध्य प्रदेश में है। ठीक है, मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी माप मुद्रा आपूर्ति की सर्वाधिक तरल माप है? तो ये कौन सी माप है? ये है आपका एम वन, ये ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है। उसके बाद देखिए कि किसके शासनकाल में सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं जारी की गई थी। सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं जो हैं ये गुप्त शासकों ने जारी किया था। ठीक है, ध्यान रखेंगे, गुप्त शासकों ने। और शुद्ध जब पूछा जाएगा तब कुषाण हो जाएगा, सर्वाधिक गुप्त। नेक्स्ट देखिएगा कि भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा अब तक कितनी बार की गई। अच्छा, वित्तीय आपातकाल जो है ये किसमें है? आर्टिकल 360 में है और भारत में एक बार भी नहीं लगाया गया है। ठीक है, तो कभी नहीं हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिएगा कि नरम दल एवं गरम दल का एकीकरण जो है कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ था। अच्छा, इनमें फूट कब पड़ी थी, ये विभाजित कब हुए थे? तो ये 1907 के सूरत अधिवेशन में हुए थे। ठीक है फ्रेंड्स, 1907 के सूरत अधिवेशन में। और एकीकरण इस इनमें हुआ था कब? तो ये हुआ था आपको जो 1916 का लखनऊ अधिवेशन हुआ था उसी में। और 1916 का जो लखनऊ अधिवेशन था इसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजुमदार ने किया था। उसके बाद देखिएगा कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन भाग लेता है? तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में जो है लोकसभा एवं राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, तो ए और बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि कथन ए है और रीजन दिया गया है, कारण दिया गया है। आपको पढ़िए, पहले कथन पढ़िए कि अशुद्ध जल विद्युत का सुचालक होता है, बिल्कुल सही है। अशुद्ध जल में धातुओं के लवण, क्षार तथा अम्ल घुले होते हैं, इसी कारण से जो है यह विद्युत का सुचालक होता है। तो ए और आर दोनों सही है और ये जो आर जो है यह ए की यानी कि कथन की सही व्याख्या कर रहा है, तो ऑप्शन ए इस तरह से राइट आंसर इसका हो जाएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिएगा कि तृतीयक दिल्ली दरबार, देखिए दिल्ली दरबार 3 बार आयोजित हुआ था। पहला हुआ था कब, तो पहला भी ध्यान रखना है आपको 1877 में लॉर्ड लिटन के समय में, दूसरा हुआ था 1903 में लॉर्ड कर्जन के समय में, और तीसरा जो हुआ था 1911 में हुआ था लॉर्ड होल्ड-, होर्डिंग द्वितीय के समय में, ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि वर्ष 2020 के पृथ्वी दिवस का जो विषय था, थीम था क्या। अब देखिए 2020 तो ध्यान रखना ही रखना है क्योंकि 2020 में आपको वे-, अ, बिहार दरोगा की वैकेंसी आई हुई थी, साथ ही साथ अब 2021 भी आपको ध्यान रखना है। 2020 में इसका थीम क्या था, तो 2020 में इसका क्लाइमेट एक्शन था। अच्छा 2021 में इसका थीम क्या हो गया, तो रीस्टोर आवर अर्थ हो गया, रीस्टोर आवर अर्थ, ठीक है फ्रेंड्स। अच्छा ये विश्व पृथ्वी दिवस जो है कब मनाया जाता है, तो फ्रेंड्स यह 22 अप्रैल के दिन मनाया जाता है, 22 अप्रैल के दिन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सब कुछ ध्यान रखिएगा, जो, अ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वही मैं आपको बताऊंगा। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा ताप एवं विद्युत का सुचालक होता है, विद्युत का सुचालक, ताप और विद्युत का, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए विद्युत का यहाँ कुचालक होना चाहिए था, कौन कुचालक होता है, तो सीसा होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाए। अच्छा सॉरी यहाँ नहीं दिया गया है, ध्यान रखेंगे सुचालक नहीं है तो ये सीसा हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि तिलैया परियोजना किस नदी पर स्थित है, तिलैया जो है फ्रेंड्स ये बराकर पर है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि बिहार में द्वैध शासन की शुरुआत किस अधिनियम द्वारा हुआ था। देखिए बिहार में, बिहार प्रांत था तो प्रांत में द्वैध शासन जो है ये 1919 के भारत शासन अधिनियम के द्वारा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारतीय मौसम वेधशाला का मुख्यालय कहाँ स्थित है। ध्यान से सुनिएगा, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी, इसकी स्थापना याद रखना, इसकी स्थापना 1875 में हुई थी, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद जो है इसका राजधानी उस समय कोलकाता रखा गया था, राजधानी नहीं इसका हेडक्वार्टर मुख्यालय। फिर कोलकाता से शिमला लाया गया, शिमला से पुणे लाया गया और फाइनली ये जो आईएमडी का हेडक्वार्टर है वो अब दिल्ली में है। यहाँ भारतीय मौसम वेधशाला पूछा गया, ये पुणे में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बैक्टीरिया की खोज किसने की थी। बैक्टीरिया की खोज किया था लीवेनहॉक ने और विषाणु की खोज यानी कि वायरस की खोज इवानोस्की ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन भारत की संसद का अंग नहीं है। तो भारत की संसद जो है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर के बनी हुई है, ठीक है। लोकसभा का अध्यक्ष जो है संसद का अंग नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि कैमूर के पठार में किन चट्टानों की विशेषताएं पाई जाती हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, प्लीज़ लाइक कर दीजिए और इसे शेयर कर दीजिएगा। देखिए मैं आपके लिए कितना मेहनत कर रहा हूँ, बस आपसे एक ही चीज़ मांगता हूँ कि वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो देखिए कैमूर पठार जो है यह हो जाएगा बलुआ पत्थर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या वृद्धि दर कितने प्रतिशत रही। अच्छा ये दशकीय जनसंख्या पूछ लिया गया है यहाँ पर, 2001 से लेकर के 2011 के बीच में जनसंख्या वृद्धि यानी कि दशकीय वृद्धि दर कितना रही थी, तो ये रही थी आपको कितना 17.7 प्रतिशत। अच्छा जहाँ ऋणात्मक कहाँ रही थी, मतलब सबसे कम, तो नागालैंड में रही थी, ऋणात्मक रही थी माइनस जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे।
किस राज्य सरकार के द्वारा प्यार का पौधा अभियान प्रारंभ किया गया? तो फ्रेंड्स ये किया गया है किसके द्वारा? बिहार गवर्नमेंट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि वैश्विक प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है? बताइए। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स ये जारी किया जाता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा, और भारत का रैंकिंग याद रखना 142 है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि राज्य मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो राज्य मंत्री परिषद पूछा गया तो ये विधानसभा हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से किस स्थान से मौर्यकालीन स्थापत्य कला के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? बताइए, मौर्यकालीन स्थापत्य कला के साक्ष्य प्राप्त कहाँ से हुए हैं? तो फ्रेंड्स ये उपर्युक्त सभी से हुए हैं, पाटलिपुत्र से, बराबर से और राजगृह से। तो उपर्युक्त सभी हो जाएगा इसका राइट आंसर। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो ज्योतिबा फुले ने किया था 1873 में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि निम्नलिखित में से किस, किसे बिहार में भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग नहीं प्राप्त हुआ है? तो शाही लीची को हुआ है, उसके बाद जर्दालू आम को भी हुआ है, मगही पान को भी हुआ है, कतरनी चावल को दिया गया, बासमती चावल को नहीं दिया गया। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बासमती चावल को नहीं दिया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि बॉक्साइट निम्न में से कहाँ पाया जाता है? तो यहाँ सबसे ज़्यादा पूछना चाहिए था उड़ीसा में, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर राष्ट्रीय उद्यान है और राज्य दिया गया है, मिलान करना। बुक्सा कहाँ पर हो जाएगा? बुक्सा पश्चिम बंगाल, गिर गुजरात, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान। देखिए पहले इसका नाम क्या था? पहले इसका नाम था अन्नामलाई टाइगर रिजर्व, तो ये कहाँ पर? तमिलनाडु हो जाएगा। केवलादेव जो है ये राजस्थान हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन एनडीआरएफ का अध्यक्ष कौन होता है? बताइए। दरअसल यहाँ पर एनडीआर होना चाहिए, एनडीएमए, एनडीएमए होना चाहिए, ठीक है, NDMA national disaster management authorities, ठीक है, प्रबंधन होना चाहिए। तो ये आपका होता है, प्रधानमंत्री होते हैं, ध्यान रखेंगे। चलो उसका देखिएगा कि बिहार में कुल वन आवरण कितना प्रतिशत है? तो ये सात दशमलव सात छः प्रतिशत हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन से आंदोलन किसानों से संबंधित है? तो नील विद्रोह भी है, चंपारण भी है, बारदोली भी है और एक्का भी है। तो उपर्युक्त सभी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल गुजरात में स्थित नहीं है? अच्छा धौलावीरा है, उसके बाद रंगपुर है, लोथल भी है। लोथल तो बंदरगाह है, आपको याद भी होगा। ये देखिए सुतकांगडेर जो है ये पाकिस्तान के मकरान प्रांत में है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ये पाकिस्तान में है ये। उसके बाद देख लीजिएगा कि एटालिन जल विद्युत परियोजना किस राज्य में प्रस्तावित है? तो एटालिन जल विद्युत परियोजना जो है ये अरुणाचल प्रदेश के दिबांग घाटी में प्रस्तावित है, तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। ये अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे।
उसके बाद देखिए कोविड नाइन्टीन की जांच करने के लिए किस राज्य सरकार ने घर घर निगरानी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स ये पंजाब की सरकार ने किया है, ठीक है। चलिए, चरणजीत सिंह चन्नी मुख्यमंत्री हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट को किस नाम से जाना जाता है? तो बाइकार्बोनेट यानी कि बेकिंग सोडा, ठीक है, N A H C O three, ध्यान रखेंगे फॉर्मूला होता है इसका। देखिए धान में खैरा रोग किस खनिज की कमी से होता है? तो धान में खैरा रोग जो होता है ये किसके कारण से होता है, ये आपसे पूछा गया है। तो खैरा रोग जिंक की कमी से होता है, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि भूमि की वास्तविक माप के लिए गज सिकंदरी का प्रयोग किसने किया था? गज सिकंदरी और सन डंडी, इसका प्रयोग किया था शेरशाह सूरी ने, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए किस संगठन ने स्टैचू ऑफ यूनिटी को अपने आठवें आश्चर्यों में शामिल किया है? तो ये एससीओ जो है शंघाई सहयोग संगठन, इसी ने। अच्छा ध्यान रखेंगे शंघाई सहयोग संगठन का हाल ही में ईरान जो है, ईरान नौवां सदस्य देश बना है, कौन? ईरान, ठीक है। करंट अफेयर से क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मोहिनी अट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो मोहिनी अट्टम कहाँ का हो जाएगा? केरल का हो जाएगा, ठीक है। चलिए भरतनाट्यम तमिलनाडु का, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, ओडिसी का उड़ीसा हो जाएगा। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ध्यान रखेंगे 1876 में सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस के द्वारा की गई थी, तो तीन और चार राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से चंद्रयान टू के लैंडर का नाम क्या? अच्छा चंद्रयान टू लॉन्च कब किया गया था? तो ये 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था, ठीक है। इसके रोवर का नाम जो है प्रज्ञान है और लैंडर का नाम जो है विक्रम है। निम्न में से कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय राजनीतिक दल की मान्यता प्राप्त है? अच्छा राष्ट्रीय राजनीतिक दल की मान्यता प्रदान कौन करता है? तो ये चुनाव आयोग करता है, ठीक है। टोटल आठ पार्टीज हैं, ये पार्टी कौन कौन सा है? तो सबसे पहले तो बड़ी पार्टी ध्यान रखेंगे बीजेपी है, कांग्रेस है, उसके बाद बहुजन समाज पार्टी है, तृणमूल कांग्रेस है और कम्युनिस्ट पार्टी है भाकपा, ठीक है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और एक भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी, दोनों को जो है राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया है। तो कितने हो गए? बीजेपी, कांग्रेस, बीएसपी, टीएमसी और भाकपा का दो हो गया तो छः हो गया। उसके बाद एनसीपी है, ठीक है, एनसीपी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी सात हो गया और नेशनल पीपुल्स पार्टी ये हो गया आठ। नेशनल पीपुल्स पार्टी जो है ये पूर्वोत्तर का पहला जो है ये पार्टी है जिसको राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत एमएसएमई के लिए कुल कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो ये कितना किया गया है? तीन लाख करोड़ किया गया है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नीलगिरी पर्वत किन राज्यों में फैला हुआ? तो नीलगिरी जो है केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक, तो एक तीन एक दो और तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सबसे ऊंची चोटी इसकी डोडा बेटा है नीलगिरी के, ठीक है, और टोडा जनजाति पाई जाती है, टोडा जनजाति ध्यान रखेंगे। चलिए नीलगिरी पर। नरौरा ताप विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? नरौरा जो है फ्रेंड्स ये उत्तर प्रदेश में है। उसके बाद देखिएगा कि अंबुबाची मेला किस राज्य में आयोजित होता है? तो अंबुबाची मेला होता है आपको असम में, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा विश्व का प्रथम फाइव जी नेटवर्क किस देश ने स्थापित किया? तो ये पहला देश बन गया है कौन सा? दक्षिण कोरिया फाइव जी नेटवर्क स्थापित करने वाला।
देश में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली को किस समिति की सिफारिशों पर लागू किया गया था? तो ये किया गया था बलवंत राय मेहता समिति। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का योगदान सबसे कम है? सबसे ज़्यादा तृतीयक क्षेत्र का, सबसे कम हो जाएगा प्राथमिक क्षेत्र का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि फैनी चक्रवात जो है, ये फैनी चक्रवात किस राज्य के तट से टकराया था? तो फैनी जो है ये टकराया था उड़ीसा के, ठीक है। और फैनी का नामकरण किसने किया? तो बांग्लादेश ने किया है। देखिए बिहार दरोगा का यह सेट है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि 2019 के सासाकावा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है प्रमोद कुमार मिश्र को, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खानवा का युद्ध 1527 में हुआ था, ध्यान रखिएगा, बाबर और राणा सांगा के मध्य हुआ था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अच्छा, 1526 में इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। 1527 में आपको यहाँ पर हो गया खानवा का युद्ध। 1528 में चंदेरी का युद्ध हुआ था मेदिनी राय और बाबर के बीच में, बाबर सभी युद्ध जीत गया है। 1529 में हुआ था अफगान एवं बाबर के बीच घाघरा का युद्ध। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भारत के कोल गैस, भारत के कोल गैस पर आधारित प्रथम उर्वरक संयंत्र की स्थापना किस राज्य में की जा रही है? तो फ्रेंड्स ये की जा रही है ओडिशा में, ठीक है, ओडिशा में की जा रही है। उसके बाद देखिए मिलान करना है। देखिए आर्टिकल 17 जो है ये संबंधित किससे? तो छुआछूत से हो जाएगा, तो अस्पृश्यता का अंत। 23 जो हो जाएगा ये आपका बला, बलात् श्रम हो जाएगा, ठीक है। जो बालक हैं 14 साल के कम उम्र के, उनको जो है कल कारखानों या जोखिम भरे कार्य पर नहीं लगाया जा सकता है। 40 में आपको पंचायती राज है और 44 में समान नागरिक संहिता है। तो इस तरह से आप लोग अब मिला लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी, ठीक है, इसका स्थापना पूछा गया, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसका स्थापना जो है किया गया था कब? तो चौहत्तर में किया गया था, ठीक है फ्रेंड्स, 1974 में। हेडक्वार्टर इसका फ्रांस के पेरिस शहर में है, ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिएगा कि बिहार के किस झील को पहला सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया है? तो ये कटिहार का झील है, गोगा झील, ठीक है। पहला रामसर स्थल बिहार का कांवर झील है, बेगूसराय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि नरसिम्हन समिति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो ये बैंकिंग क्षेत्र से है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सुंदरवन को किस वर्ष जो है विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया? तो इसको कब किया गया है? 1987 में, ध्यान रखेंगे, पूछा जाता है ये। उसके बाद देखिए कवक का अध्ययन, काइको माइको काइको माइको, ऐसे याद रखेंगे, तो माइकोलॉजी, ठीक है। वायरोलॉजी वायरस हो जाएगा, साइटोलॉजी कोशिका का अध्ययन। उसके बाद देखिए निकोलो कॉन्टी जो है सर्वप्रथम किसके दरबार में आया था? तो निकोलो कॉन्टी जो था ये इटली का यात्री था और यह आया था देवराय प्रथम के दरबार में, ठीक है। उसके बाद अब्दुल रज्जाक जो था फारसी यात्री, ये देवराय द्वितीय के दरबार में आया था। नूनिज जो है ये अच्युत राय के समय में आया था। डोमिंग पास और बारबोसा ये कृष्णदेव राय के दरबार में आए थे, पुर्तगाली यात्री थे। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मोपला विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो मोपला विद्रोह केरल में हुआ था, मालाबार तट पर, और अली मुसलियार के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। निम्नलिखित में से अमृत क्रांति किससे संबंधित है? अमृत क्रांति का संबंध जो है ये है नदी जोड़ो परियोजना से।
उसके बाद देखिए पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020 में भारत का स्थान बताइए, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका एक सौ अड़सठवां, ठीक है। उसके बाद ध्यान रखेंगे एक नया रिपोर्ट है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक कॉप 26 में ये जारी किया गया है और भारत जो है 10वें नंबर पर है, ध्यान रखेंगे जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में। उसके बाद देखिएगा कि Chandrashekhar the last icon of ideological politics नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक को लिखा हरिवंश नारायण सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या हो जाएगा? ज्योति तीव्रता का मात्रक तो ये कैंडेला हो जाएगा। केल्विन तापमान का, पास्कल जो है ये दाब का हो जाएगा और मोल जो है ये आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। चलिए पदार्थ की मात्रा मैं ही बता देता हूँ। निम्नलिखित में से किस रक्त समूह को सर्वदाता यानी कि यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है? डोनर कहा जाता है ओ को, और यूनिवर्सल यानी कि सर्वग्राहिता यूनिवर्सल रेसिपेटर कहा जाता है ए बी को। ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? तो कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। हास्य गैस का रासायनिक सूत्र ये आज ही मैंने आपको कवर कराया एन टू ओ, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड। उसके बाद देखिएगा कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो थी ये किस मॉडल पर आधारित थी? तो दूसरी जो थी ये पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी, ठीक है। कार्यकाल इसका छप्पन से लेकर के इकसठ तक रहा था। पहली जो थी ये हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग एनएससी की स्थापना किस समिति के अनुशंसा पर की गई थी? तो फ्रेंड्स ये रंगराजन समिति की अनुशंसा पर की गई थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे रंगराजन समिति के अनुशंसा पर। उसके बाद देखिए 10 डिग्री चैनल जो है फ्रेंड्स ये किन दी दो, दो द्वीपों को विभाजित करता है? तो 10 डिग्री चैनल जो है ये छोटा अंडमान और कार निकोबार को, तो अंडमान और निकोबार को यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद मालदीव और मिनिकॉय को 8 डिग्री चैनल जो है ये अलग करता है। पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होता है? तो ये तना हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि मिलान करना है, हर्षचरित के लेखक कौन है? हर्षचरित बाणभट्ट, मुद्रा राक्षस, विशाखदत्त, राजतरंगिणी, कलहन, अष्टाध्यायी, पाणिनि। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रीय ध्वज की स्थिति को स्वीकार किया गया था। तो राष्ट्रीय जो ध्वज है इसको स्वीकार किया गया था 22 जुलाई 1947 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी से मधुमेह हो जाएगा? तो ये इंसुलिन हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा नोबेल गैस वायु में नहीं पाई जाती है? तो इसमें से कौन सा नहीं पाया जाता है? तो रेडॉन नहीं पाया जाता है। उसके बाद देखिए बाल गंगाधर तिलक द्वारा संपादित मराठा समाचार पत्र किस भाषा में प्रकाशित था? तो मराठा जो था ये अंग्रेजी में था। द केसरी और मराठा इन्होंने दो समाचार पत्र का प्रकाशन किया था, ध्यान रखेंगे। सिडबी का मुख्यालय कहाँ है? तो लखनऊ है, ये पहले से आपको पता होगा। उसके बाद देखिए इंदिरा रसोई योजना किस राज्य सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई?
तो ये राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा। धनुष क्या है? धनुष जो है फ्रेंड्स ये जो है आर्टिलरी गन है, ठीक है, स्वदेशी तकनीक पर यह निर्मित है। मनरेगा के अंतर्गत सर्वाधिक रोजगार देने वाला राज्य कौन सा है? मनरेगा के अंतर्गत उत्तर प्रदेश हो जाएगा। उसके बाद देखिए गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था? इसका आंसर आप कमेंट करके बताइएगा और कमेंट करके अपना स्कोर भी बताइएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए मनुष्य की लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो टाइलिन पाया जाता है, टाइलिन और एमाइलेज पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एमाइलेज दिया गया है। उसके बाद देखिए कुल कितनी कृषि फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी की घोषणा की जाती है? तो देखिए कृषि लागत एवं मूल्य आयोग के द्वारा टोटल 22 फसलों के लिए एमएसपी और गन्ने के लिए उचित और लाभकारी मूल्य एफआरपी जो है इसकी सिफारिश की जाती है। तो 22 मूल्यों के लिए एमएसपी और गन्ना के लिए एफआरपी की सिफारिश की जाती है, यानी 22 इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आखिरी क्वेश्चन है आज का हमारा। देखिए प्रश्न है कि इंद्रधनुष युद्धाभ्यास किन दो देशों के मध्य संपन्न हुआ? फ्रेंड्स प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, अपना स्कोर आप लोग कमेंट करके बता दीजिए। इंद्रधनुष भारत और किसके बीच का हो जाएगा? तो भारत और ये आपका हो जाएगा ब्रिटेन के बीच का।